है आपका आपके अपने YouTube channel the master Prakash classes में। हम लोग खंड शिक्षा अधिकारी की तैयारी कर रहे थे, जिसके अंतर्गत हम लोगों ने भारतीय संविधान के अपने छः लेक्चर खत्म कर लिए हैं और आज हमें उसी के आगे अपना सातवां लेक्चर स्टार्ट करना है। हम लोग भारतीय संविधान के अंतर्गत टोटल एक हज़ार महत्वपूर्ण प्रश्नों का अध्ययन कर रहे हैं और ये ऐसे प्रश्न हैं जो बार बार आपके परीक्षा में पूछे गए हैं और आपका आने वाला एग्ज़ाम अब ज़्यादा दिन नहीं बचे हैं, एक या दो दिन ही बचे हैं और हमारे आज और कल में पूरा आपका संविधान खत्म हो जाएगा। हम लोगों ने इतिहास और अर्थशास्त्र खत्म कर लिया है और आपके संविधान, भूगोल और तीसरा सब्जेक्ट आपका विज्ञान, ये तीन सब्जेक्ट आपके कल खत्म हो जाएंगे। तो सुपर फास्ट हम लोग रिवीजन कर रहे हैं, आप लोग रिवीजन के मूड में ये सारे वीडियो देख लीजिए और जितना भी आपने पढ़ा है पूरा आपका संविधान का रिवीजन हो जाएगा। तो चलिए बिना कोई देर किए हम लोग आज का अपना पहला प्रश्न स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यह बताया गया है कि मुख्यमंत्री राज्यपाल द्वारा नियुक्त किया जाएगा? तो आपके भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ बासठ यानी आर्टिकल एक सौ बासठ में यह बताया गया है कि किसी भी राज्य का मुख्यमंत्री उस राज्य के राज्यपाल के द्वारा नियुक्त किया जाएगा। ठीक है, अनुच्छेद एक सौ बासठ मुख्यमंत्री की नियुक्ति बताता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय संसद में उच्च सदन कौन सा होता है? तो भारतीय संसद का उच्च सदन राज्यसभा होता है, निम्न सदन लोकसभा होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवाद शब्द ये जोड़ा गया है, तो ये शब्द कहाँ से लिया गया है? तो ये शब्द आपके रशियन क्रांति से लिया गया है, यानी रूस की जो क्रांति हुई थी उसी से आपको समाजवाद शब्द लिया गया है भारतीय संविधान की प्रस्तावना में। तो ये भी याद रखिएगा कि समाजवाद शब्द कहाँ पर जोड़ा गया है, प्रस्तावना में जोड़ा गया है। आगे बढ़ते हैं। भारत का वित्त आयोग, भारत में एक वित्त आयोग होता है और इस वित्त आयोग का गठन कौन करता है? इस वित्त आयोग का गठन राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान में जो भाग तीन है उसमें किसका, किसके बारे में बताया गया है? तो भारतीय संविधान के भाग तीन में मौलिक अधिकारों के बारे में बताया गया है। ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद होना चाहिए सबको। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान में जो मौलिक अधिकार लिए गए हैं वो किस देश से लिए गए हैं? तो भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार आपके अमेरिका देश से लिए गए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक नाम दिया गया है जिसका नाम है सी एफ थॉमस। तो सी एफ थॉमस किस भारतीय राज्य के राजनीतिक दल का नेतृत्व करते थे? तो सी एफ थॉमस केरल में थे और केरल कांग्रेस, और इस पूरा नाम है केरल कांग्रेस एम। तो केरल, केरल कांग्रेस एम ये एक राजनीतिक दल था, इसका नेतृत्व कौन करते थे? सी एफ थॉमस। और इन्होंने ही सबसे पहले केरल में सरकार बनाई थी, गैर कांग्रेसी सरकार। चलिए आगे बढ़ते हैं। बीजू जनता दल किस भारतीय राज्य का क्षेत्रीय दल है? तो एक क्षेत्रीय दल यानी क्षेत्रीय राजनीतिक पार्टी है जिसका नाम है बीजू जनता दल। ये कौन से राज्य में है? तो ये आपके उड़ीसा राज्य में है और वर्तमान में इसी की सरकार भी है आपके उड़ीसा राज्य में। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत का सर्वोच्च कानून किसे माना जाता है? तो सबसे स्वाभाविक सी बात है, भारतीय संविधान को ही भारत का सर्वोच्च कानून माना जाएगा। तो भारतीय संविधान भारत का सर्वोच्च कानून होता है। भारतीय संविधान में सबसे पहला संशोधन कब किया गया था? तो भारतीय संविधान 1950 में लागू हुआ और उसके ठीक एक साल बाद उन्नीस सौ इक्यावन में सबसे पहला संशोधन कर दिया गया। आगे बढ़ते हैं, धर्मनिरपेक्षता का क्या मतलब होता है? तो धर्मनिरपेक्षता का मतलब होता है धर्म को मानने और पूजा करने की स्वतंत्रता। किसी भी धर्म को मानने और उसको पूजा करने की स्वतंत्रता ही हमारा धर्मनिरपेक्षता कहलाती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। स्वतंत्र भारत में प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन है? तो स्वतंत्र भारत में पहले उप प्रधानमंत्री जो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल थे और यही हमारे गृह मंत्री भी थे। तो गृह मंत्री और उप प्रधानमंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल। भारतीय संविधान में अनुच्छेद सत्रह किसके बारे में बताता है? तो अनुच्छेद सत्रह अस्पृश्यता का अंत करता है, यानी कि अस्पृश्यता उन्मूलन के बारे में अनुच्छेद सत्रह के बारे में बताया गया है। तो आर्टिकल सत्रह में क्या लिखा है? अस्पृश्यता का अंत। चलिए आगे बढ़ते हैं। किसी भी राज्य के राज्यपाल का जो सरकारी घर होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो किसी भी राज्य के राज्यपाल का सरकारी घर राजभवन कहलाता है। ठीक है, सूचना का अधिकार कैसा अधिकार है? तो पहले सूचना का अधिकार मौलिक अधिकार हुआ करता था, लेकिन वर्तमान समय में ये एक कानूनी अधिकार है, इसे मौलिक अधिकार से हटाकर कानूनी अधिकार बना दिया गया है। आगे बढ़ते हैं। भारत में आर्थिक सर्वेक्षण कौन प्रकाशित करता है? तो भारत में आर्थिक सर्वेक्षण प्रकाशित किया जाता है, जो पिछले वर्ष का आर्थिक सर्वेक्षण होता है उसको प्रकाशित किया जाता है और ये काम आपके वित्त मंत्रालय द्वारा किया जाता है। ठीक है, और आर्थिक सर्वेक्षण रखा कहाँ जाता है? आर्थिक सर्वेक्षण आपके लोकसभा में बजट से ठीक पहले प्रस्तुत किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान में एक अनुच्छेद है जिसमें कौन सा नाम है इसका? अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस बी वन। इसमें क्या बताया गया है? इसमें बताया गया है कि प्रत्येक राज्य में एक पंचायत के गठन का प्रधान प्रावधान किया गया है और इस अनुच्छेद में पंचायत के स्तर को किस तरह से बताया गया है। तो यानी कि संविधान में अनुच्छेद है दो सौ तैंतालीस बी वन, इसमें आपके पंचायती राज के बारे में बताया गया है और पंचायती राज के बारे में कैसे बताया गया है? थ्री स्तरीय बताया गया, तीन स्तरीय बताया गया है। ये तीन स्तरीय पंचायती राज करने का सुझाव किसने दिया था? बलवंत राय मेहता ने दिया था। और इसमें कौन कौन से स्तर हैं? पहला आपका गांव आता है, दूसरा आपका ब्लॉक आता है जिसको हम लोग मध्यवर्ती भी कहते हैं, और तीसरा आपका जिला आता है। तो पंचायती राज में तीन स्तर, सबसे निचले नीचे आपका गांव आएगा, फिर ब्लॉक आएगा और फिर जिला आएगा। ब्लॉक क्योंकि बीच में होता है इसलिए इसको मध्यवर्ती भी कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तेलंगाना से अलग होने के बाद आंध्र प्रदेश की नई राजधानी कौन सी है? तो वर्तमान समय में आंध्र प्रदेश और तेलंगाना इन दोनों की राजधानी आपकी हैदराबाद है, लेकिन आंध्र प्रदेश की राजधानी को विकसित किया जा रहा है कहाँ पर? अमरावती में। तो कुछ ही दिनों में अमरावती आंध्र प्रदेश की राजधानी बन जाएगी, इसका निर्माण कार्य अभी चल ही रहा है।
पंचवर्षीय योजनाओं को स्वीकृति प्रदान करने वाला सर्वोच्च निकाय कौन होता है? तो पंचवर्षीय योजनाएं आपकी नीति आयोग बनाती है। इससे पहले योजना आयोग आपकी पंचवर्षीय योजनाएं बनाती थी। पंचवर्षीय योजनाओं को स्वीकार करने वाला जो निकाय होता है उसको राष्ट्रीय विकास परिषद कहते हैं। तो पंचवर्षीय योजनाएं जो बनाई जाती हैं उसको राष्ट्रीय विकास परिषद स्वीकार करता है और लागू कौन करता है? केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों मिलकर लागू करते हैं। तो जो भी पंचवर्षीय योजनाएं बनाई जाती हैं वो तीन चरणों में होती हैं। बनाने का काम नीति आयोग, स्वीकार करने का काम राष्ट्रीय विकास परिषद और लागू करने का काम केंद्र सरकार और राज्य सरकार। चलिए आगे बढ़ते हैं। किसी भी राज्य की विधानसभा का चुनाव लड़ने के लिए उम्र कितनी होनी चाहिए? तो विधानसभा का चुनाव लड़ने के लिए आप 25 वर्ष पूरे होने चाहिए। धन विधेयक कहाँ पर प्रस्तुत किया जाता है? तो धन विधेयक केवल लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है। धन विधेयक कहाँ पर प्रस्तुत किया जाएगा? केवल लोकसभा में प्रस्तुत किया जाएगा। संपत्ति का अधिकार कैसा अधिकार है? संपत्ति का अधिकार पहले मौलिक अधिकार था, लेकिन अब इसे विधिक अधिकार या कानूनी अधिकार बना दिया गया है। तो संपत्ति का अधिकार वर्तमान समय में एक विधिक अथवा कानूनी अधिकार है। पिछड़े वर्गों के लिए प्रथम आयोग बनाया गया था और इस आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो पिछड़े वर्ग यानी ओबीसी के लिए जो पहला आयोग बनाया गया था, तो पहले आयोग के जो अध्यक्ष थे वो हैं काका साहेब कालेलकर। तो काका साहेब कालेलकर ये आपके प्रथम ओबीसी आयोग के अध्यक्ष थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सामाजिक सुरक्षा और सामाजिक बीमा ये किस सूची में संबंधित होता है? तो आपकी तीन सूचियां होती हैं, राज्य सूची, केंद्र सूची और समवर्ती सूची। समवर्ती सूची में राज्य और केंद्र दोनों मिलकर काम करते हैं। तो समवर्ती सूची में सामाजिक बीमा और सामाजिक सुरक्षा इसको शामिल किया गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उच्च न्यायालयों में न्यायाधीशों की संख्या का निर्धारण कौन करता है? तो उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या प्रत्येक राज्य में उच्च न्यायालय होता है, उसमें कितने न्यायाधीश होंगे इसकी संख्या का निर्धारण केवल और केवल संसद द्वारा किया जाता है। आगे बढ़ते हैं। भारत के सर्वोच्च न्यायालय का सृजन कब किया गया था? तो भारत में सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट कब बनाया गया था? तो संसद अधिनियम 1950 आया था। तो संसद अधिनियम 1950 के द्वारा भारत में सर्वोच्च न्यायालय का गठन किया गया, यानी कि सुप्रीम कोर्ट का गठन किया गया। निर्वाचक सुधारों का भाग नहीं है, यदि भारत में जो निर्वाचन आयोग है उसका कौन सा काम नहीं है? तो किसी भी अपराधी को अयोग्य ठहराना, किसी भी अपराधी को अयोग्य ठहराना, चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य ठहराना, ये निर्वाचन आयोग का काम नहीं है। ये आपके सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट का काम है कि किसी भी अपराधी को चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य ठहराना आपके कोर्ट का काम होता है, ये निर्वाचन आयोग का काम नहीं है। यही इसमें प्रश्न में पूछा गया था। आगे बढ़ते हैं। लोकसभा के लिए कितने आंग्ल भारतीयों का मनोनयन किया जाता है? तो लोकसभा के लिए दो आंग्ल भारतीयों का मनोनयन किया जाता है और ये करता कौन है? राष्ट्रपति करता है। राज्य विधान परिषद का मुख्य कौन होता है? तो राज्यों में जो विधान परिषद होती है उसका मेन आपका राज्यपाल होता है। ठीक है, और केंद्र में मेन कौन होता है? तो केंद्र में आपका प्रमुख राष्ट्रपति होता है। संविधान का वर्णन कहाँ पर किया गया है कि संविधान के बारे में बताया कहाँ गया है कि संविधान में आपके क्या लिखा जाएगा, कैसे लिखा जाएगा, तो संविधान का वर्णन आपके उद्देशिका में किया गया है। तो संविधान का वर्णन संविधान की उद्देशिका में किया गया है कि संविधान में क्या है, कैसे है, कितना है, ये सारी चीज़ें उद्देशिका में लिखी गई हैं। भारत में धन का संरक्षक कौन होता है? तो भारत में जो जितना भी धन होता है उसका संरक्षक आपका कैग होता है। कैग को ही हम लोग नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कहते हैं। तो नियंत्रक और महालेखा परीक्षक भारत में धन का संरक्षक होता है। जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा दिया गया है, किस अनुच्छेद के तहत दिया गया है? अनुच्छेद 370। तो जम्मू कश्मीर को अनुच्छेद 370 के तहत विशेष दर्जा दिया गया था। आपको पता है ये चीज़ें वर्तमान समय में खत्म कर दी गई हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय नागरिकों को समानता का अधिकार कौन प्रदान करता है? तो आपके जो मौलिक अधिकार है, मौलिक अधिकारों में समानता का अधिकार किस आर्टिकल में है? आर्टिकल 14। आर्टिकल 14 क्या बताता है? समानता का अधिकार। चलिए आगे बढ़ते हैं। संसद के संयुक्त सत्र का अध्यक्ष कौन होता है? तो संसद में जब संयुक्त सत्र बुलाया जाता है, संयुक्त सत्र का मतलब होता है राज्यसभा और लोकसभा, जब दोनों बुलाए जाते हैं तो उसका अध्यक्ष आपका लोकसभा अध्यक्ष बनता है। और संयुक्त सत्र बुलाता कौन है? राष्ट्रपति बुलाता है। तो राष्ट्रपति संयुक्त संयुक्त सत्र बुलाता है लोकसभा और राज्यसभा दोनों का, और अध्यक्ष कौन बनता है? लोकसभा अध्यक्ष उसका बनता है। आगे बढ़ते हैं। संघ लोक सेवा आयोग कैसा निकाय है? तो संघ लोक सेवा आयोग का जो बारे में बताया गया है वो आपके भारतीय संविधान में लिखा गया है संघ लोक सेवा आयोग के बारे में, इसलिए संघ लोक सेवा आयोग एक संवैधानिक निकाय है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। लोक लेखा समिति, जिसको हम पैक समिति भी कहते हैं, के चेयरमैन की नियुक्ति कौन करता है? तो लोक लेखा समिति जिसको हम पैक भी कहते हैं, उसके चेयरमैन की नियुक्ति आपके लोकसभा अध्यक्ष ही करते हैं। तो लोकसभा अध्यक्ष लोक लेखा समिति के चेयरमैन की यानी अध्यक्ष की नियुक्ति करते हैं। आपातकाल की जब घोषणा की गई थी तो उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? तो आपातकाल की घोषणा 1975 में की गई थी और 1975 में प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी। तो इंदिरा गांधी के समय आपातकाल की घोषणा 1975 में की गई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। श्री विनोद राय के सेवानिवृत्त होने के बाद नियुक्त भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कौन है? तो ये तो करंट का क्वेश्चन है, आप ये किसी परीक्षा में आया रहा होगा तो यहाँ पर ये प्रश्न दिया गया है, आप इसको करंट के रूप में याद रखिएगा कि वर्तमान में आपके नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कौन है, उसको आप याद कर लीजिएगा कि वर्तमान में कौन है नियंत्रक और महालेखा परीक्षक। चलिए आगे बढ़ते हैं। योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन है? तो योजना आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं वो प्रधानमंत्री ही होते हैं। 1950 में योजना आयोग बनाया गया था और 1950 में प्रधानमंत्री कौन थे? नेहरू थे। इसलिए योजना आयोग के अध्यक्ष कौन होंगे? नेहरू होंगे। हमारा अगला प्रश्न है, कौन सा टैक्स पंचायत द्वारा वसूला जाता है? तो कौन सा टैक्स ऐसा है जो पंचायत द्वारा वसूला जाता है? तो स्थानीय मेले जो लगते हैं उस पर जो टैक्स लगाया जाता है वो टैक्स पंचायत द्वारा वसूला जाता है। तो आपके गांव के आसपास जो मेले लगते हैं उसमें जो मिलने वाला टैक्स होता है वो पंचायत द्वारा वसूला जाता है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। वह सर्वोच्च निकाय कौन सा है जो भारत में पंचवर्षीय योजनाओं की स्वीकृति प्रदान करता है? तो इसके बारे में हम लोग डिटेल में ऊपर पढ़ ही चुके हैं, ये रिपीटेड क्वेश्चन है। राष्ट्रीय विकास परिषद आपके पंचायती राज्य की पंचवर्षीय योजनाएँ जो भी होती हैं उनके लिए स्वीकृति प्रदान करता है। संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन हैं? तो संवैधानिक सलाहकार आपके बी एन राव थे, इसको भी आप याद रखिएगा। कैबिनेट मिशन ने भारत को किस रूप में स्वीकार किया? तो कैबिनेट मिशन 1946 में आया था और इसने भारत को एक संघ राज्य के रूप में स्वीकार किया। तो संघ राज्य के रूप में कैबिनेट मिशन ने भारत को स्वीकार किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। मूलभूत कर्तव्यों से प्राप्त नहीं होता है, यानी कि जो आपके मौलिक कर्तव्य हैं, ये मौलिक कर्तव्य आपके रसिया से लिए रसिया से लिए गए हैं, ये आपके कानूनी मंजूरी द्वारा प्राप्त नहीं होते हैं, यानी कि राज्य को आपके मौलिक कर्तव्य लागू करने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है। कानून के माध्यम से राज्यों को मौलिक कर्तव्य लागू कराने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है। ठीक है, कानूनी मंजूरी से आपके मौलिक कर्तव्य प्राप्त नहीं होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग अगर लगाया जाता है तो ये किस सदन में आएगा? तो भारत के राष्ट्रपति पर अगर महाभियोग लगाना हो तो ये महाभियोग संसद के किसी भी सदन में लाया जा सकता है। तो संसद के किसी भी सदन, यानी चाहे लोकसभा हो चाहे राज्यसभा, किसी भी सदन में इसको लाया जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में राज्यों के लिए वित्त आयोग का गठन कौन करता है? तो भारत सरकार के लिए वित्त आयोग का गठन राष्ट्रपति करता है और भारत में राज्यों के लिए वित्त आयोग का गठन उस राज्य का राज्यपाल करेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। किस संविधान संशोधन द्वारा निजी संपत्ति यानी संपत्ति के अधिकार को मूलभूत अधिकार यानी मौलिक अधिकार की सूची से निकाल दिया गया है? तो चवालीसवां संविधान संशोधन हुआ था 1978 में। तो 1978 के चवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटाकर कानूनी अधिकार बना दिया गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। डॉक्टर अंबेडकर द्वारा संविधान की हृदय और आत्मा किसे कहा गया है? तो आपका आर्टिकल बत्तीस है, अनुच्छेद बत्तीस, जिसमें लिखा गया है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो संवैधानिक उपचारों के अधिकार को ही जो आर्टिकल बत्तीस में है, डॉक्टर अंबेडकर द्वारा इसे संविधान की हृदय और आत्मा कहा गया है। आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान में राज्यों के नीति निर्देशक तत्व कहाँ से लिए गए हैं? तो भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्व आपके आयरलैंड देश से लिया गया है। तो आयरलैंड देश नीति निर्देशक तत्व याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। आगे कुछ आपके आर्टिकल बत्तीस के बारे में बताया गया है। भारत का सर्वोच्च न्यायालय किसी व्यक्ति को लोकपद पर रहते हुए जिसके लिए वह पात्र नहीं है धारण करने के लिए याचिका याचिका जारी कर सकता है। तो ऐसा किसमें कहा गया है? ऐसा आर्टिकल बत्तीस में कहा गया है। आर्टिकल बत्तीस में कुल कितने भाग हैं? तो आर्टिकल बत्तीस के कुल पाँच भाग हैं। उन पाँच भागों में एक भाग है अधिकार परीक्षा। तो अधिकार परीक्षा में क्या होता है कि आपका जो सर्वोच्च न्यायालय होता है वो किसी भी व्यक्ति के लिए रिट जारी कर सकता है जिसमें वह ऐसे पद को धारण करता हो जिसको धारण करने के लिए वह पात्र नहीं है। ऐसे मामले के लिए सुप्रीम कोर्ट उस व्यक्ति को अधिकार परीक्षा के तहत रिट जारी कर सकता है। इसी अधिकार परीक्षा को इंग्लिश में क्यू वारंटो भी कहते हैं। तो क्यू वारंटो इंग्लिश में, अधिकार परीक्षा हिंदी में। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता और भाईचारा शब्द लिखा गया है और ये किससे प्रेरित है? तो ये आपकी फ्रांस की क्रांति हुई थी उससे प्रेरित है। यानी कि फ्रेंच की क्रांति से स्वतंत्रता, समानता और भाईचारा ये शब्द भारतीय संविधान की प्रस्तावना में लिखा गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तीन परत वाली पंचायती राज प्रणाली, तो तीन परत वाली ये तो कुछ ज़्यादा ही शुद्ध हिंदी लिख दिया गया है, इसका समझ मतलब समझिए त्रिस्तरीय, त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली में मध्यम स्तर कौन सा होता है? तो त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली में आपके तीन स्तर होते हैं, ग्राम पंचायत और पंचायत समिति या जिसको हम लोग ब्लॉक भी कहते हैं, और तीसरे नंबर पे सबसे ऊपर जिला होता है। तो बीच में क्या होता है? ब्लॉक होता है या फिर पंचायत समिति होती है, नीचे होता है ग्राम, ऊपर होता है जिला। और ये त्रिस्तरीय का सुझाव किसने दिया था? ये बलवंत राय मेहता ने इसका सुझाव दिया था। आगे बढ़ते हैं। राज्य के राज्यपाल को उनके पद से कौन बर्खास्त कर सकता है? तो किसी भी राज्य के राज्यपाल को उनके पद से भारत का राष्ट्रपति बर्खास्त कर सकता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारत का राष्ट्रपति लोकसभा में कितने सदस्यों को नामित करता है? तो भारत का राष्ट्रपति लोकसभा में दो सदस्यों को नामित करता है और ये दो सदस्य कौन से होते हैं? आंग्ल इंडियन होते हैं। इसके अलावा भारत का राष्ट्रपति राज्यसभा में बारह सदस्यों को नामित करता है और ये बारह सदस्य आपके कला, विज्ञान या फिर समाज सेवा से संबंधित होते हैं। आगे बढ़ते हैं। तीन परत वाली यानी त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली में बीस लाख से अधिक जनसंख्या वाले राज्यों पर लागू किया जाता है। यानी त्रिस्तरीय पंचायत प्रणाली जो है किस राज्य में लागू किया जाएगा? जिसकी जनसंख्या 20 लाख से अधिक होती है। तो ये तो एक फैक्ट था, आप ध्यान करिएगा। हमारा अगला प्रश्न है, संविधान के भाग छः में राज्यों के विभिन्न प्रावधानों के बारे में बताया गया है, लेकिन ये सारे प्रावधान किस राज्य पर लागू नहीं होते हैं और ये सारे प्रावधान आपके जम्मू कश्मीर पर लागू नहीं होते हैं। संविधान के भाग छः में राज्यों के विभिन्न प्रावधान हैं, ये किस पर लागू नहीं होते हैं? तो एकमात्र राज्य आपके जम्मू कश्मीर पर लागू नहीं होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। संघ के लेखा के संबंधित जो रिपोर्ट बनाते हैं वो कौन बनाता है? नियंत्रक और महालेखाकार बनाता है। यानी नियंत्रक और महालेखा परीक्षक जो होता है कैग, वही आपकी रिपोर्ट तैयार करता है। संघ में जितना भी लेखा जोखा होता है, जितने भी खर्चे होते हैं, यह नियंत्रक और महालेखाकार जो होता है अपनी रिपोर्ट कहाँ पर प्रस्तुत करता है? तो जो अपनी रिपोर्ट बनाता है वो राष्ट्रपति के सामने प्रस्तुत करता है और राष्ट्रपति इस रिपोर्ट को संसद में प्रस्तुत करते हैं। तो नियंत्रक और महालेखाकार अपने द्वारा बनाई गई रिपोर्ट को, और कौन सी रिपोर्ट, जो संघ का खर्चा होता है, तो उसकी रिपोर्ट को किसके सामने प्रस्तुत करता है, राष्ट्रपति के सामने प्रस्तुत करता है। ये सारे प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, आप ध्यान से सिर्फ सुनते रहिए। राज्य के मंत्रिपरिषद किसके प्रति जवाबदेह होता है? तो राज्य का जो मंत्रिपरिषद होता है वो मुख्यमंत्री के प्रति जवाबदेह होता है। तो ये यहाँ पर कुछ गलत लिखा गया है, मुख्यमंत्री नहीं, राज्य का जो मंत्रिपरिषद होता है वो विधानसभा के प्रति जवाबदेह होता है। तो विधानसभा के प्रति जो हो, जो राज्य का मंत्रिपरिषद जवाबदेह होता है, और केंद्र सरकार का जो मंत्रिपरिषद होता है वो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। तो राज्य का मंत्रिपरिषद विधानसभा, केंद्र का मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। ठीक है, भारत में योजना आयोग कैसी संस्था है? तो भारत में जो योजना आयोग है वो आपकी एक गैर संवैधानिक संस्था है। तो इसको गैर संवैधानिक शब्द का इस्तेमाल करना थोड़ा यहाँ पर गलत रहेगा, इसलिए भारत का योजना आयोग के लिए हम लोग यूज करेंगे गैर वैधानिक संस्था है, क्योंकि योजना आयोग का आपका जो वर्णन है योजना आयोग के बारे में आपके संविधान में नहीं लिखा गया है, इसलिए इसे गैर वैधानिक संस्था कहेंगे। संवैधानिक का मतलब होता है गैर कानूनी हो जाएगा, ठीक है, तो गैर संवैधानिक नहीं करेंगे बल्कि गैर वैधानिक संस्था नाम देंगे। ये ऑप्शन आपके आता है गैर संवैधानिक, गैर वैधानिक, तो वहाँ आपको गैर वैधानिक चूज करना है योजना आयोग के लिए। तो योजना आयोग का नाम अभी नीति आयोग कर दिया गया है, इसलिए नीति आयोग भी आपका गैर वैधानिक संस्था ही मानी जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान जब बनाया जा रहा था तो सबसे गहरा प्रभाव किसका पड़ा है? तो भारतीय संविधान बनाते समय 1935 में भारत सरकार अधिनियम आया था, या भारत शासन अधिनियम इसे कहते हैं। तो भारत शासन अधिनियम 1935 में आया था। तो भारतीय संविधान बनाते समय इसी भारत शासन अधिनियम का ही सबसे ज़्यादा उपयोग किया गया है, यानी कि हमारे भारतीय संविधान में सबसे ज़्यादा भाग 1935 के भारत सरकार अधिनियम से ही लिया गया है। तो ये आज हमारे महत्वपूर्ण कुछ प्रश्न थे। इसके आगे के प्रश्न हम लोग अपने अगले वीडियो में लगाएंगे। आप वीडियो को लगातार देखते रहिए। अगर कुछ गलतियां हो गई हों तो उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में।